नमस्कार देव भूमी समचार देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ स्पीटे दिशी रुक करेंगे उत्रखन की खबरों के और उत्रखन के मुखे मंत्री पुशकर सिंग्धामी ने सभी देश और प्रदेश वासीों को नवश की शिपकामनाई दी हैं उन्होंने कहा है कि नमवश के सभी देशवासी तरक्की करे आगे बढ़े सभी लोग निरोग रहे साथी कहा है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के गवाई में देश आगे बढ़ रहा है और प्रधान मंत्री मोधी का हमें लंबे समय तक निर्थित वो मिलता रहे उन्होंने कहा है कि हमारा देश विश्व की पाचवी बड़ी अर्थ विवस्ता वाला देश बन गया है और पीएम मोधी के तीसरी टर्म में हम तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बने प्रदान मंत्री जी का नेप्तुत हमको लंबे समय तक प्राप्त हो देश दुनिया हमारा जैसे भारत आज दुनिया की पांचवी दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्योस्ता बन गया है आने वाले उनके तीसरे टर्म में भारत तीसरे नमबर की अर्थव्योस्ता बनेगा सबको सुप्राम नहीं और कैबिनेट मंत्री गनेश जोशी ने मसुरी विधानसवाई श्वेत्र के बूत संख्याच और आसी में प्रधान मंत्री नरिंद मोधी के मासिक रेट्यू कारकरम का 108 संस्कुरन को पार्टी कारकरताओ के साथ सुना प्रधान मंत्री नरिंद मोधीनी मन की बात में गुजरात में डाइरा की पर्मपरा जारकन के एक अदिवासी गाउं के कुडुक भाशा मिलेट्स फिटनेस राम मंदिर का भी जखर किया मन की बात में उन्होंने युवाओ को फिट रहने का संदेश दिया सफसर पर कैबिनेट मंत्री गने जोशी ने कहा कि मन की बात काज 108 संस्कुरन है उन्होंने कहा कि हमारे सनातन संस्कुरती में 108 अंग का विशेश महत्व है साथी आयोद्य में राम मंदिर को लेकर पूरे देश में उस्सा है लोग अपनी भावनाओं को अलग-अलग तरीके से व्यक्त कर रहे हैं मत्री ने सभी से मन की बात कारक्रम को सुनने के अपील भी कि 108 अंग का बहुत बड़ा महत्व है आप देखाओगा कोई हम भार में कारे करते हैं तो जाए 108 जाप पर रहा होगा और आज मोगी जी ने जहां राम मंदिर की बात की वहें क्योंकि अगर आदमी स्वस्त रही है आदमी कितना भी धन्वान है कितना पैसा उसके पास है बड़ा परिवार है तो सब बेकार है आज तो इस फोकस पर टेस्ट तो हुआ और क्योंकि ने वर्स आने में कुछी घंटे बाकी है और हमें स्वस्त पर नगवा कि हम सबसे पहले अगर हम खुदी स्वस्त ने रहेंगे तो अपने परवार की अपने समाज की अपने देश की अमकिया सेवा करवाएंगे खबल अक्सर से हैं जहां जैदपुर गाउं में नम नर्मित पैचल पाइपलाइन जगा-जगा से लीक होने लगी है जिसके चलते गाउं के अधिकांश गलियों में पानी भर गया है गुरामिनों ने विबागी अधिकारियों और ठेकेदारे पर घट्या इस्तर का पाइप इस्तमाल करने का आरोप लगा है इसके शुकाय तहसील से लेकर जला मुख्याले तक कि अधिकारी को की गई है इस मामने में एस्ट्यम लक्सर ने संग्यान लेते हुए जाज कमेटी गठित करने की पात कही है यह टंकी हमारे गाउं में लगी और यह टंकी यह आई तक की जल सारे इसे पानी हो रहा है इसमें लिकीए सब जन्होंने वेट स्धिशन जो लगाया है बौएं घकि कि उधिया ु Wellington लगाने थे जो सड़के हैं वो सारी नों खराब होगी गाउं में कम से कम 20 जगा इनकी लिकीज है इनकी मैंने शिकायत करने के बाद अब ये गुंडागर्दी पार है कि हम कुछ नहीं करने के जो तुम से होता हो और ये कर लो और ठेकेदार और जयी वर्सा जयी यह दुन्न आप से मिली ह हो ही है अधिकारी हां अगा दिखनान चाहते हैं मैंने की शिकायत करने के बावजूद भी आज तक कोई अधिकारी मुझे है अभी मेरे संग्यान में आया है और मेरी जो एई जल निकम है उनसे भी बारत हुई है तो अभी वह आज ही मौके पर चाहिए और उसको चैगी भी करेंगे कि ईक क्सक्ष्व पर काम हो वह एक है क्कॉलिटी के वहां पर पाइक होकर लगे हैं उसकी भी जान्ज करेंगे और अगर नहीं मिद्य यान करेंगे लिभी तो खाम यह दिसारी जिर भी खारी करा है सर्काइग स्वसक्सरी हे बहुत और अ यहां ça तो इन्होंने बट फीजन करवाया हमारे पास नुगा जो टीए इस पर लगी है वह एक्ट फीजन लगी वह आप बट फीजन में लिकीज ज्याद होते हैं लाक्ट फीजन में कोई लिकीज नहीं होती है कि एक है मेरे पास तो यह पांच लाक्या असपास कभी मेरा इसमें बट ना मिट्टी कुछ नहीं इसमें पत्थर भी आ है बहुत भी पत्रोड़ाग बहुत है इसमें पत्रों के टार प्राड़ जोड़ चुके हैं जस्पीर यह मामला कब गंभीर हुआ और इस मामले प्रशासन का क्या कुछ कहना है? इस मामले में जांच प्रशासन के लिए सरकार ने एक करोड़ तीस लाग की योजना बनाई थी और उस पुरी योजना में प्लिक्ता लग गया क्राइमिन जो है और परदान जो सिते हिजारोब लगा रहे हैं जो पेजल निगम की जो जही है और उन्होंने घटी अस्तर का पर इसमें जितना भी सामान इस्तेमाल किया हो चाहे पाइप हो यह जो इसकी पहली सप्लाई को भी नहीं पाए और उसका हालत खराब हो गए तो इससे लिए करके करामना मरोज है और यह इस्तिती अब गाउं से निकल कर तैसिल मुक्यले तक पहुंच गई यह बताए जब लीकेज होनी शुरू ही थी तब इसके जानकारी पर शासन को नहीं दी गई थी पर सब्सक्राइब पहले जो असल में क्या था कि बलाक मुक्यले पर इसकी जानकारी जो चल रहे हैं जो विकास विद्वाग है उसके अधिकारी होते हैं वीडि अपने एक उसमें कहा भी है कि जो एई है उसे हमने कह दिया है कि मोके पर जा करके खुद जांच करें और जांच रिपोर्ट में अगर हमित्या पाई जाती है तो फिर कहीं ना की थेके तारे खिलाब कारवाई करने की बात जांच के आदेश दे गए जांच चुरू नहीं ह कर रहे हैं फिर नहीं तो इसमें आगे कार रहे हैं जो भी आंदोलन की रूप रूप रंदीती बनाएंगे वह उसकी तैयारी में जोटे हैं काफी परिशानियों के साबना करना पड़ता होगा जस्वीर बिल्कुल ऐसा कोई महुला ही नहीं है पूरे गाउं में चार महुल बढ़े हैं चारो मोहलों में पानी बढ़ा हुआ है और पानी पीना तो गया एक तरफ अब तो इस्थिती बन की कि उन लोगों को खुद सर्दी का मोसम है ऐसे में किस तरह से जानवर हो या फिर इंसान हो वो पानी में कैसे चलेगा तो एक दूसरे भी बात से फेके जा रह पर से लिके नीची तक यह माना जाए हां मिली बगत कई अरोप लगा जा रहा है और उम्मीद करामिनों को यह कि अब इसके मस्तर तो कोई कारवाई हो इसमें तो नहीं तो उसके वाल पिर आंदोलन करेंगे ठीक है जैस्वीर बहुत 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 शुक्रें आपका तौम अंदोलन की तर्च पर मुलनिवास अंदोलन को नया स्वरूप दे जाने के कोशिश कर रही है लेकिन मुलनिवास संगटन समीती के द्वारा सरियू नदी के तरड़ पर इसताई निवास की पतिलिप्यों को प्रवाहित करने को लेकर के दाड़ नात विदाया क्या शैला र मंत्री हैं पहले ही समीति बना चुके हैं और ऐसा नहीं है उतराखंड के लिए उनके मन में बहुत बड़ा दर्द है और मैं तो यह भी कहूँगी कि मूल निवास होना ही चाहिए लेकिन इस तरह के ड्रामे बाजी से कुछ नहीं होगा उसमें जब समीति बन गई तो जरूर ह जो हमारी परंपरा है जो हमारी संस्क्रती है वो जीविं तरह नहीं चाहिए इसमें जो है हमारे सरकार समीति बनाके अपना जो भी समीति की रिपोर्ट होगी उस हिसाआप से काम को पहाडों की रानी मसूरी में नए साल के स्वागत के लिए तैयारियां पूरी हो गई है आपको बता दे कि होचल वेपारियों ने पाइटकों को आकशित करने के लिए कई पैकेज बनाए गई है होचलों में भी करीब सी प्रतीशित एडवांस बुकिंग हो चुकी है नए साल के जश्चनों को लेकर पैटकों की भारी भीर मसूरी और आसपत के शित्र में पहुच्टी है शहर के विबिन होचलों में नए साल को लेकर विबिन कारक्रम आईची तिकिये जा रहे हैं जहां बच्चों के लिए फन गेम की विवस्ता होगी वहीं यवाब के लिए बॉन फायर और लाइव म्यूसिक की ववस्ता भी की गई है आपको बतारे कि मसूरी पोलिस के साथ ही यातायाद पोलिस और आतरित पोलिस बलके जवान भी चप्पे चप्पे पर मौजूत रहे यातायाद का दबाव अधिक होने पर रूट आइवर्ट कर दिया जाएगा मसूरी के स्टेशर संचालक प्रभारी ने बताया कि बीते रोज बरी संख्या में उन्होंने पैटकों को मसूरी पहुचा आया प्रती दिन हमारी प्रवते छेतर की 35 सेवाएं और आजकल भीड होने की बज़े से लगबग 40 से 45 बसे अब डाउन करती हैं यानि के लगबग 80 से 90 ताइम अब डाउन के हमारे बिली चल रहे हैं दिसंबर के महिने में चुकी लोगी विशूटिया भी होती है और नया साल मनाने है तो भी यह पहुत सारे यात्री मसूरी के लिए पहुंच रहे हैं कल लगबग 1200 कुछ यात्री हमारे देरा धून से मसूरी हमारी बसों के द्वारा गए और आज भी अभी तक हमारे 25 बसे मसूरी जा चुकी है जब जी इस समय तक हमारी 11 12 13 बसे जाती थी लगबग जस्ट डबल बसे अभी तक मसूरी जा चुकी है यानि आज भी लगबग 1500 के आसपास यात्री मसूरी पहुंच जाएंगे करीब मसूरी में कितने यात्री पर्याटक पहुंच तुके बुद्धें मसूरी में लगबग मसूरी फुल है सबी ओटल हुज है तो लगबग एक लाग के आसपास यात्री मसूरी में पहुंच गए हुआ यात्रियों को कोई असुपीदा ना हो खास कर खटी और हरिद्वार में अवैद खनन पर प्रिचासन ने बड़ी कारवाई की है SDM जेवीर सिंके नर्थितु में खनन विभा की टीम ने श्यामपुल शेत्र में साथ भंडारन तीन स्क्रीनिंग प्लांट और क्रेशर पर अवैद खनन में कारवाई करती हो कि पचास लाख रुपे से भी अधिकार्त दंड लगाया है SDM की कारवाई से खनन माफियाओं में अड़कम बजगा है SDM ने कहा है कि अवैद खनन को किसी भी सूरत में बरदाश्ट नहीं किया जाएगा आगे भी अवैद खनन और अवैद भंडारों पर इस तरह के किसी लगातार कारवाई की जाएगी खबर लक्सर से हैं जहां दरचनूर ट्रेन एक दिसंबर से दो मार्च तक के लिए निरस्ट कर दी कही है इनके निरस्ट होने से लक्सर रूट की हरिद्वार इश्टिकेश और दैरादून की 16 ट्रेनों की करीब आठजार मुसाफिर अपने टिकट या आरक्शन रिफंड कर चुकी है इनके रिफंड में रेलवे को अभी तक 65 लाख रुपे वापस करने पड़े हैं आपको बता देगी सर्दियों में कोवरे के कारण दुर्गटना की संभथा को देखते हुए हर साल की तरह रेलवे इस बार भी बहुत सारी सवारी गाड़ियों को रद करती है पहले ही यात्रियों के रेलवे इस बार चुकी है बहुत सारी गाड़िया रेलवे बोर्ट दौर्टना करती है जिसमें जो लोग यात्रा कर रहे थे वो सम्मधी रिस्टिशन से अप्रार रिफंड भी ले सकते हैं अगर गाड़ी कैंसिल नहीं है तो फिर कोई रिफंड निम लेगा बागाईदा वो जिसने आपने सेट बुक करी है जिस प्रिटी में उसमें यात्रा कर सकता है खबरलक्सर से जहां अस्पस के लाकों में एंदुन ओ कोर्यों कड़ाके की ठंड का प्रकूप चल रहा है। परिशान करने वाली बात तो यह हैं कि लोग ठंड से बेहाले लेकर प्रिशासन अभी भी अलाव चलाने की ववस्ता नहीं कर पाई है जुसके चलते गरीब बेसा रहा ठंड से ठिट रहे हैं खबर पॉड़ी से हैं जहां एजंडा ठंडा पानी के समी पे वाहन ने पैदल चालक को टकर मार दी है इसके बाद वाहन चालक वहां से फरार हो गया जिसके बाद स्थानिय लोगों ने तुरूंत 108 में सुचनाद 108 के मुदर से पैदल चालक से मैटिकल सहायता उपलब्द कर आए गई लेकिन चालक इगमीरता को देखते हुए उसे CMI रफर कर दिया गया पलिस ने गाड़ी चालक को पकड़ लिया है दोईवाले के शहीद दुर्गा मल राज के सनात कोतर महाविद्याले में उत्राखंड अधिनस दस्थानिय चालक इगमीरता है सेवा चैन आयोग ने आज भीपी डी ओ और वीडियो भरती के लेकित परिक्षा का आयोच्वन किया जसमें को ye 500 परिक्षारतियों को त्यार किया उत्राखंड के गड़वालि और कुमावनी भाषाओं के साथी जनरल नौलिज के प्रश्ण पेपर में आई हैं परिक्षा देने के बाद जहां कई परिक्षारतियों के चहरे खिली हुए थे तो वहीं परिक्षा देने के बाद कई परिक्षारतियों के चहरे के रंग उड़े नसर आए परिक्षा के लिए पहुंचे ऑगही थी आप्याने साधिस क्षा कि आपके खिले इनकी एखल राए तो तो rebelli यह दैसे में सब्सक्राइब कर में इसे 1000 परिक्षारती गढ़ थे ञाहिन में तो यह शुम कर दोड़ायाrien च multiprovi वीडियो और वीडियो भरती की लेखित परिक्षा हुई थी खबर दैरादून से हैं आयोधिया में बने जरहे उत्राखंड के राज्य अतिती ग्रह में पूराने के संस्कृति की जलत दिखाई देगी इस बात की जानकारी संस्कृति परिश्यत की उपाध्यक्ष मदू भत ने दी उन्होंने बताये कि उस्वराखंड के चारधाम का चि ख्रेव भूमी हैं उसके अनुरूप वहाँ पर जो हमारे चारों धाम है श्री बद्रीनाथ के दारनातियम नोत्री गंगोत्री और पूरा जो हमारी मानस खंड के जितने पौराणिक जो मंदिर है उन पौराणिक मंदिरों की जलक तो वहाँ पर राज्यतिती थी ग्रह जो हमारा जो हमारा जो बनने जा रहा उत्राखंड का उसमें दिखेगा ही दिखेगा साथ में यहां की जो लोक कलाकारी है जो यहां की कला है जो यहां की काश्ट कारी है उसका विल्कुर सजी चित्रन आपको वहाँ पर दिखाई देगा इसके लिए पूरी तैयारी हो चुकी ह खबर उटकी से जहाने साल को लेकर S.S.P. परमेंदर सिंग दोभाल ने हुडंगियों को लेकर पुलिस अधिकारियों को सक्ति के साथ ने पढ़ने के कड़े निर्देश दिये हैं असर आए उनके लिए कंबल रगेरे का इंतिसाम कराएं नवर्स को व्यास्ति धंग से और सकुसल संपन कराने के लिए पुलिस लगातार सड़कों में रहेगी काम भी करेगी और जो लोग हुड़दंग वगर करते हैं उन पर भी नकिल कसेगी तो फिलाल के लिए देव भूमी समचार में इतना ही खबर लगतार जा रही है दिखते रहें टेवाइस